namaskar doston, मेरा नाम गजेंद्र है। आज का जो video रहेगा इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा स्लीव्स का एक बहुत ही सुंदर और सिंपल सा डिजाइन। इतने सिंपल तरीके से बताऊंगा, यदि आप video को पूरा एक बार देख लोगे तो आप भी इस डिजाइन को बहुत आसान तरीके से बनाना सीख जाओगे। यदि दोस्तों video आपको हमारा पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूं। तो दोस्तों देखें, ये मैंने बाजू की कटिंग ऑलरेडी की हुई है। जितनी बाजू की लंबाई है उससे सिर्फ मैंने आधा या फिर पौने इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लिया है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, बाजू की कटिंग करने के बाद में दो इस तरीके से पट्टियाँ कट करनी है। ये देखें, मैंने इस तरीके से पट्टियाँ कट की है, ठीक है। और इनको मैंने इस तरीके से डबल फोल्ड कर दिया। और जो बाजू के आगे से गोलाई है मैंने इतनी पट्टी रखी है और उससे मैंने ये देखें दो इंच एक्स्ट्रा रखी है। मैं आपको नाप के दिखा देता हूँ, ये देखें, ठीक है। और आपको क्या करना है, इस तरीके से पूरे पट्टी कट करनी है। इनकी जो लंबाई है वो बाजू के बराबर है, बाजू की गोलाई के थोड़ी सी एक्स्ट्रा होगी, बाद में मैं यहाँ से कट कर देंगे। और जो चौड़ाई है वो मैंने रखी है डेढ़ इंच। और इस तरीके से आपको कुछ बटन बनवा लेने, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि डिजाइन बनाना कैसे है। डिजाइन बनाना बहुत सिंपल है। इनको मैं साइड में रख देता हूँ। इस तरीके से देखें, जो मैंने पट्टियाँ कट की थी आपको ये इस तरीके से डबल है ये, इनको सिंपल इस तरीके से फोर फोल्ड करना है। और उसके बाद में क्या करना है, ध्यान से समझे, आपको एक निशान इस तरीके से लगाना है। ये देखें, यहाँ पर इस तरीके से बिल्कुल पास में लगाना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ से आपको हल्की सी गोलाई देनी है। किस तरीके से देनी है ध्यान से समझे, कुछ इस तरीके से सिर्फ गोलाई यहाँ से देनी है और यहाँ से आपको बिल्कुल सीधा निशान लगाना है। ये देखें, और इस निशान से आपको करनी है इसकी कटिंग इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ से मैं इसे अलग कर देता हूँ। तो दोस्तों देखें, ये कितने कट हो गए, एक दो तीन, सॉरी ये देखें एक दो तीन और चार, चार पीसे कट हो गए हैं। अब आपको क्या करना है, दोनों बाजू में लगाने के लिए आपको इसी तरीके से चार पीस और कट करने हैं। उसके बाद क्या करना है, ये देखें, ये वाला जो पार्ट है इसका ये सीधे वाला है और ये उल्टा है। मैं निशान लगा देता हूँ, जो उल्टे हैं उनमें मैं निशान लगा देता हूँ। इस तरीके से निशान लगाने के बाद आपको क्या करना है, ये वाला जो एक पार्ट है इसका ये आपको अलग रखना है। और जो हमने उरेब पट्टियाँ कट की थी ना, वो उसको इस तरीके से लेना है और ये देखें इसको इस तरीके से फोल्ड करना है। जो खुले वाला हिस्सा है वो आएगा राउंड की तरफ और जो बंद वाला है वो आएगा नीचे की तरफ। अब सिंपली क्या करना है, इसको इस तरीके से रखना है, इसके बराबर बराबर और इस तरीके से बराबर रखना है आपको, ठीक है। और यहाँ पे सिलाई लगानी है। देखिए दोस्तों, इस तरीके से चारों पीस मेरे पास में है, दो ये हैं और दो मेरे पास में ये हैं। इनको मैं रखता हूँ साइड में। अब एक वाला जो पीस है मैं इसको यहाँ से उठा के साइड में रख देता हूँ। और देखें जिस तरफ से राउंड है ना, आपको इस तरफ पाइपिंग लगानी है। ये जो कपड़ा है इसको इस तरीके से फोल्ड करना है, इसके बराबर में इस तरीके से, ठीक है। और आपको सिलाई लगानी है। सिलाई किस तरीके से लगानी है ध्यान से समझें।
ये जो देखें, ये जो मशीन का बूट है ना, ये इसको टेलरिंग लैंग्वेज में पैर बोलते हैं, सिंगल पैर और ये डबल पैर। तो आपको क्या करना है, जो कपड़ा रखना है वो इसके बिल्कुल बराबर रखना है और बराबर से हल्का सा इस तरफ निकला हुआ होना चाहिए। मैं आपको इस साइड से दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, इतना सा कपड़ा साइड में निकला हुआ होना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से जमाने के बाद इसको, उसके बाद में क्या करना है, आपको यहाँ पे लगानी सिलाई। ध्यान रहे ये वाला जो कपड़ा है ये साइड से सिर्फ इतना निकलना चाहिए, ज़्यादा नहीं निकलना चाहिए। ये राउंड में ऑटोमेटिक यहाँ से घूम जाएगा क्योंकि जो हमने कपड़ा कट किया था ये उरेव किया था। तो देखें दोस्तों, एक तरफ तो मैंने इस तरीके से पाइपिंग लगा ली है। अब आपको ध्यान में क्या रखना है, ये देखें ये दूसरा जो मैंने पीस लिया है ये आपको इसी तरीके से रखना है। ये देखें ये राउंड में है तो ये भी आपको राउंड में ही रखना है, इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं रखना। कभी आप इस तरीके से रख दें कि इसके सामने चौकोर पीस रख दें, ऐसा नहीं करना आपको। इन तीनों में से कोई एक पीस उठाना है जो यहाँ पे सेट हो रहा हो, राउंड का ही सामने होना चाहिए। उसके बाद में क्या करना है, जिस तरीके से मैंने इसमें कपड़ा जोड़ा है ना, यानी कि रेड वाला, आपको सेम इसी तरीके से इसमें भी इस कपड़े को जोड़ना है। तो देखें दोस्तों, इस तरीके से मैंने दोनों में पाइपिंग लगा दी है। अब आपको क्या करना है, ये देखें यहाँ से राउंड में ही है तो ये वाला जो कपड़ा है ये देखें, ये भी इस तरीके से इसके ऊपर रखना है आपने, ये देखें इस तरीके से, और इस तरीके से ये राउंड में है, इसको रखना है आपने इसके ऊपर, ठीक है। अब ध्यान रखने वाली बात क्या है, ध्यान से समझें। आपको इस तरीके से इसके ऊपर रख के इस पर सिलाई लगानी है, लेकिन सिलाई लगानी किस तरीके से, आपको इस साइड से नहीं लगानी, सिलाई आपको लगानी है इस साइड से। ये देखें ये जो पहले वाली सिलाई आपको नज़र आ रही होगी, अब जो हम दूसरी सिलाई लगाएंगे ना वो लगाएंगे इसके इस तरफ, ये देखें अंदर की साइड, यानी जो पहले वाली सिलाई इसको दबाते हुए लगाएंगे इस तरीके से। ये देखें इसको मैंने इसके बराबर किया और ये वाली सिलाई आपको यहाँ पे लगानी अंदर की साइड। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। ये वाली जो मैंने सिलाई लगाई है ये इस साइड लगाई है, जैसे मैंने इसमें सिलाई लगाई है सेम मैं इस तरफ भी इसमें सिलाई लगा लूँगा। देखें दोस्तों, इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद क्या करना है, इनको इस तरीके से सीधा करना है। ये देखें इस तरीके से यहाँ पे पाइपिंग निकल जाएगी और सेम इसमें भी इस तरीके से पाइपिंग निकल जाएगी, ये देखें। उसके बाद क्या करना है, इसको अच्छे तरीके से इस तरीके से प्रेस करना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपको प्रेस करना है एकदम अच्छे तरीके से, और सेम आपको इस तरीके से इसे भी प्रेस करना है। और ध्यान रहे इनकी जो पोजीशन है इस तरीके से आमने सामने होनी चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, ये देखें आपको एक निशान लगाना है एक इंच की दूरी पर, ये जो पाइप में लग रही है ना यहाँ से इस तरीके से, ठीक है। और एक निशान आपको इसमें लगाना है एक इंच की दूरी पर।
इस तरीके से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये वाला जो पीस है, ये जो निशान है इसके ऊपर इस तरीके से रखना है, ये देखें, ठीक है। और आपको ये दोनों के आपस में जोड़ना है, यहाँ पे आपको हल्की सी सिलाई लगानी है। तो देखें इसको इस तरीके से जोड़ने के बाद क्या करना है, ये हमारे पास में बाजू है, इनको मैं अलग कर लेता हूँ इस तरीके से देखें। और जो बाजू का सेंटर है ये वाला, यहाँ पर आपको छोटा सा एक कट लगाना है इस तरीके से। उसके बाद क्या करना है, ये देखें जो हमारी स्लीव्स है ना, इसको तो उल्टा रखना है इस तरीके से, ठीक है, रॉन्ग साइड। और ये वाला जो हमारा कपड़ा है, जो हमने यानी कि डिजाइन बनाया है, इसको आपने रखना है राइट साइड, यानी कि जो राइट वाला साइड है वो नीचे की तरफ आएगा इस तरीके से। ये देखें मैं एक बार फिर से explain कर देता हूँ। जो बाजू है ये आपको रॉन्ग साइड रखनी है, यानी कि जो रॉन्ग वाला हिस्सा है ऊपर आएगा। और जो हमने डिज़ाइन बनाया था इसमें निशान लगा देता हूँ, ये इसका राइट वाला साइड है और ये इसका रॉन्ग साइड है, तो इसमें रॉन्ग साइड ऊपर आएगा इस तरीके से। और जो सेंटर में हमने कट लगाया ना, इस कट को, ये वाला जो कट है हमारा, यानी कि जो इसमें देखें ये कट लगा हुआ है ना, ये पाइपिंग को इसके इसके साथ में इस तरीके से मिलाना है, ये देखें इस तरीके से, ठीक है। और आपको हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए यहाँ से बिल्कुल इस तरीके से देखें, बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। ये सिलाई किस तरीके से लगेगी मैं आपको मशीन पे बताता हूँ। ये देखें इस कट से आपको ये वाला सेंटर मिलाना इस तरीके से। अब आपको बिल्कुल सीधी सीधी सिलाई इस तरीके से लगानी है। उसके बाद क्या करना है, ये देखें ये जो हमारा कपड़ा है इस तरफ आ जाएगा और मार्जिन को इस साइड करके आपको एक सिलाई और लगानी है इसके ऊपर। इस तरीके से करने के बाद क्या करना है, ये जो पूरा का पूरा जो हमने डिजाइन बनाया ना एक कप स्टाइल में, इसको इस तरीके से पलटना है, ये देखें। और यहाँ पे आपको हाफ इंच की दूरी पर इस तरीके से सिलाई लगानी है, ये देखें। तो देखें दोस्तों सिलाई मैंने लगा ली है और साइड पे जो एक्स्ट्रा मार्जिन था ना उसको भी मैंने कटिंग कर दिया है। अब आप देखें कितने फिनिशिंग से डिजाइन हमारा बना है, यहाँ से कितनी सफाई है इसके अंदर। और मैं आपको रॉन्ग साइड से दिखाता हूँ, ये देखें यहाँ से भी कितनी फिनिशिंग है, एक भी धागा आपको नज़र नहीं आ रहा है। अब डिजाइन में और अच्छा लुक देने के लिए हम क्या करेंगे, ये देखिए हमारे पास में बटन है, हम बटन लगा सकते हैं, एक बटन यहाँ लगा सकते हैं, ठीक है, या फिर हम एक बटन इस तरीके से लगा सकते हैं, एक बटन इस तरीके से लगा सकते हैं, या फिर इस तरीके से लगा सकते हैं। यानी कि आप बटन कैसे भी लगाओ उसमें क्या डिजाइन का और ज़्यादा अच्छा लुक आ जाएगा। इस तरीके से आपको अच्छा नहीं लग रहा तो एक बटन ऐसे लगाएं आप, एक ऐसे लगाएं और एक बटन आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं। ये देखें जो, क्योंकि ये देखें ध्यान से आप, यहाँ से मैंने कटिंग की है, ये वाला जो साइड है फ्रंट में आएगा और ये आएगा बैक में। यदि हम इस तरीके से बटन लगाएंगे तो ये तो हमारा बैक में आ जाएगा और ये आ जाएगा फ्रंट में। मैं इस तरीके से आपको करके दिखा देता हूँ बाजू, ये देखें तो इससे भी क्या बहुत अच्छा लुक आ जाएगा। ये देखें, ठीक है। या फिर मैंने जो आपको पहला तरीका बताया, आप इस तरीके से भी सीधे सीधे बटन लगा सकते हैं। ये डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये देखें, ये देखें। तो दोस्तों जिस तरीके से मैंने ये वाला डिज़ाइन बनाया है, सेम ही तरीके से मैं दूसरी बाजू में भी डिज़ाइन बना लूँगा और मैं उम्मीद करता हूँ डिज़ाइन आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि आपको video हमारा पसंद आया है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड video को लाइक करें, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.